तो आज के इस वीडियो में हम कुछ क्वेश्चंस देखेंगे अपनी फॉरेंसिक फार्मेसी के सब्जेक्ट के अपने क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में आपसे पूछना है, कॉर्नर्स इंक्वेस्ट स्टिल कंडक्ट किया जाता है मुंबई में, ये ये जो स्टेटमेंट है ट्रू है या फॉल्स है? तो आंसर इसका ऑप्शन बी फॉल्स। अब देखिए कॉर्नर्स इंक्वेस्ट होता क्या है पहले आपको ये पता होना चाहिए। काफ़ी सारे देशों में क्या होता है कि जब भी किसी भी पर्सन की डेथ होती है तो एक तरह की जुडिशियल कमेटी जो है पूरी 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 जुडिशरी जो है वो बैठती है और वो पता लगाती है किसी की पर्सन की डेथ किस वजह से हुई है, क्या उसके कारण हो सकते हैं। इंडिया में अभी कहीं भी इस तरह की जुडिशियल कमेटी नहीं बैठती है। जो डेथ है किसी भी पर्सन की अगर डेथ होती है तो जो मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं, डॉक्टर्स हैं, वो पता लगाते हैं कि क्या कारण है उसका, या पुलिस इन्वेस्टिगेशन के थ्रू पता चलता है। बट इस तरह का कॉर्नर्स इंक्वेस्ट अभी तक कहीं भी नहीं होता है इंडिया में। प्रश्न देखिए, मोस्ट रिलायबल मेथड क्या है एस्टिमेट करने का ब्लड अल्कोहल लेवल। अलग-अलग आपको अब देखिए ऑप्शन दिए हैं, आंसर है बच्चों इसका option D gas liquid chromatography. अब देखिए बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा कि ये ब्रेथ अल्कोहल एनालाइजर जो है ये तो बहुत ही ज़्यादा आम है, यूज़ करा जाता है, जो भी इन्वेस्टिगेटर्स होते हैं अगर कोई गाड़ी चलाते हुए पकड़ा जाता है, अगर उसने ड्रिंक करी होती है तो इस तरह का ब्रेथ अल्कोहल एनालाइजर की मदद से उसको पकड़ा जाता है। बट हम बात करें देखिए फॉरेंसिक फार्मेसी की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पर क्या होता है एक छोटे से छोटे सैंपल को बहुत ही अच्छे से एनालाइज किया जाता है, स्टडी किया जाता है। तो इस तरह की टेक्निक को देखिए गैस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी को यूज़ किया जाता है ताकि ब्लड में अगर किसी भी माइन्यूट से माइन्यूट क्वांटिटी में भी अगर अल्कोहल प्रेजेंट है किसी के ब्लड में तो उसका पता लगाया जा सके। डिफ इसमें क्या है देखिए इस गैस लिक्विड क्रोमेटोग्राफी की मदद से क्वांटिफिकेशन भी हो जाती है अल्कोहल कंटेंट के, मतलब कितनी क्वांटिटी में वो प्रेजेंट है ये भी पता चल जाता है। दैट इज़ वाई इसको फॉरेंसिक फील्ड में बहुत ही ज़्यादा यूज़ किया जाता है ब्लड सैंपल में अल्कोहल के लेवल्स का पता लगाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए Mees lines in the nails and rain drop pigmentation on the skin, ये कैरेक्टरिस्टिक्स होती है किस तरह की पॉइजनिंग के, लेड, आर्सेनिक, जिंक या थैलियम। आंसर है बच्चों इसका ऑप्शन बी आर्सेनिक पॉइजनिंग में इस तरह के सिम्टम्स देखे जाते हैं। आर्सेनिक जो है देखिए काफ़ी टॉक्सिक एलिमेंट होता है जो कि काफ़ी अलग-अलग सोर्सेज में प्रेजेंट हो सकता है, जैसे कंटामिनेटेड वाटर में होता है, कुछ फूड्स आइटम में पाया जाता है आर्सेनिक। इंडस्ट्रियल जो प्रोसेस होती हैं जो वहाँ काम करते हैं लोग वो कंटामिनेटेड हो जाते हैं, आर्सेनिक के एक्सपोजर में आ जाते हैं। जब आर्सेनिक बॉडी के अंदर जाता है तो डिफरेंट डिफरेंट सिम्टम्स दिखाता है, जिसमें बहुत ही कॉमन सिम्टम्स जो, जो देखे जाते हैं वो है मीज लाइन। मीज लाइन क्या होते हैं देखिए हॉरिजॉन्टल वाइट बैंड आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, वाइट बैंड्स बन जाते हैं नेल्स पे। और रेन ड्रॉप पिगमेंटेशन में क्या होता है स्मॉल डार्क स्पॉट बन जाते हैं स्किन पे।
अगर इस तरह की किस कॉम्प्लिकेशंस दिखती हैं किसी भी पर्सन की बॉडी पे, तो जो फिजिशियन है वो आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि पर्सन को, उस पर्सन को आर्सेनिक पॉइजनिंग हुई है। देखेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्थ में आपसे बोल रहे हैं कि एक यंग, आपको एक तरह की स्टोरी बता रहे हैं कि एक यंग मेल आपके पास लाया गया पुलिस के द्वारा। अब ये यंग मेल जो है देखिए ये कुछ अनाप शनाप बोले जा रहा है, टॉकिंग इरेलीवेंट का मतलब ये होता है कुछ भी बड़बड़ाया जा रहा है। उसका, उस पर्सन का माउथ ड्राई है, उसकी स्किन हॉट है, प्यूपल की बात करें तो डायलेटेड है एंड स्टैगर्ड गेट मतलब उसकी चाल थोड़ी सी अजीब सी अजीब सा वो वॉक कर रहा है, स्लगर्ड स्पीच, स्पीच उसकी डिस्टर्ब हो रही है। तो ये सारे जो सिम्टम्स हैं क्या डायग्नोस करते हैं कि किस तरह की पॉइजनिंग हुई है उस पर्सन को। अलग अलग ऑप्शन दिए गए बच्चों, देखिए ऑर्गेनोफॉस्फोरस पॉइजनिंग, कार्बामेट, धतूरा पॉइजनिंग या अल्कोहल इंटॉक्सिकेशन। आंसर है बच्चों इसका ऑप्शन सी, धतूरा पॉइजनिंग के ये सारे ही ऑप्शंस होते हैं जो कि पता होने चाहिए आपको, काफ़ी सारे बार एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब देखिए ये सारे ही सिम्टम्स धतूरा जो कि आप बहुत सारे लोगों को हमें से पता होगा क्या एक तरह का टॉक्सिक सब्सटेंस होता है। ट्रोपेन एल्कोलॉइड की बात करें तो इसको ट्रोपेन एल्कोलॉइड की कैटेगरी में आता है और इसका अगर किसी वजह से किसी पर्सन ने इसको खा लिया है या किसी भी वजह से अगर उसके बॉडी के अंदर ये चला गया है तो हेल्यूसिनेशंस, कंफ्यूजन, डेलेरियम और इस तरह के न्यूरोलॉजिकल सिम्टम शो करने लगता है। इस तरह का जो धतूरा होता है वो तो एक तरह की धतूरा पॉइजनिंग हमने देखी। अब देखिए ये जो ऑर्गेनोफॉस्फोरस एंड कार्बामेट की जो पॉइजनिंग होती है इसमें क्या होता है, इसमें पर्सन की बॉडी पे बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होने लगती है, उसके मुंह से सलाइवा बहुत ज़्यादा निकलने लगता है और उसकी मसल जो है वो एक आपस में खींचने लगती हैं। बट जो भी हमने अभी सारे ही ऑप्शंस देखे, हॉट ड्राई माउथ होना, हॉट स्किन होना और उसकी स्पीच जो है वो डिस्टर्ब होना, ये सारे सिम्टम्स थे कि उसको धतूरा पॉइजनिंग हुई है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ रहे हैं इनमें से कौन सा एक ऐसा पॉइजन है जो कि इल्यूमिनस, ट्रांसलूसेंट एंड वैक्सी है। तो एक तरह से बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स पूछ रहे हैं आपसे इस पॉइजन की। ऑप्शन में दिए गए iodine, ammonium bromide, ammonium chloride या फॉस्फोरस। तो आंसर है बच्चों इसका ऑप्शन डी, फॉस्फोरस है इस तरह का इल्यूमिनस, ट्रांसलूसेंट एंड वैक्सी पॉइजन। बात करें अगर फॉस्फोरस की तो देखिए अलग अलग केमिकल एलिमेंट की फॉर्म में ये अवेलेबल होता है, अलग अलग फॉर्म्स में होता है, बट मोस्ट कॉमन होती है इसकी फॉर्म वाइट फॉस्फोरस, जो कि अगर डार्क में आप ले जाएंगे तो एक तरह से ग्लो होने लगेगा डार्क में, तो इसीलिए इसको इल्यूमिनस कहा जाता है। ट्रांसलूसेंट की बात करेंगे तो ट्रांसलूसेंट ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो कि अपने थ्रू लाइट को पास होने देते हैं, तो दैट इज वाई इसको ट्रांसलूसेंट कहा जाता है और इसका एक तरह का वैक्सी टेक्सचर होता है। बात करें अगर दिए गए rest of the options iodine, ammonium bromide, ammonium chloride की, तो इस तरह के कैरेक्टरिस्टिक्स वो नहीं शो करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए rigor mortis appear in this internal organ first. तो देखिए जानेंगे क्या होती है रिगर मॉर्टिस, पहले आंसर देख लेते हैं। आंसर है बच्चों इसका ऑप्शन ए, हार्ट में होती है रिगर मॉर्टिस। अब ये क्या होता है, देखिए रिगर मॉर्टिस एक तरह की मसल्स का स्टिफ हो जाना होती है, ये एक प्रोसेस जो कि डेथ के बाद मसल स्टिफ हो जाती हैं, उस, उस फेनोमेना को कहा जाता है रिगर मॉर्टिस। क्यों स्टिफनेस आ जाती है मसल्स में? Because of the lack of ATP. ATP क्या होती है? एनर्जी सोर्सेज होते हैं जो हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। ये जो स्टिफनेस ऑफ मसल है ये कब हो जाती है? तो आफ्टर डेथ फ्यू आवर्स के अंदर मसल स्टिफ हो जाती हैं और थ्रू आउट द बॉडी ये स्टिफनेस फिर स्प्रेड होने लगती है। हार्ट जो है देखिए सबसे पहले आफ्टर डेथ हार्ट अफेक्ट होता है, क्योंकि हार्ट को कंटिन्यूसली एनर्जी चाहिए होती है, कंटिन्यूसली एटीपी चाहिए होता है ताकि सारे वाइटल ऑर्गन फंक्शन कर सकें। बट आफ्टर डेथ सबसे पहले अफेक्ट होता है हार्ट इस रिगर मॉर्टिस से। तो आंसर है बच्चों इसका ऑप्शन ए हार्ट। क्वेश्चन पूछ रहे हैं आपसे, देखिए ideal place to record body temperature in a dead body. ये देखिए सारे क्वेश्चंस जो हैं बच्चों ये फॉरेंसिक फार्मेसी के क्वेश्चन है, तो इसी तरह के क्वेश्चंस इसमें आते हैं जहां पर टेस्टिंग वगैरह की जाती है लैब्स में। दैट इज वाई ये इस तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं। तो अलग अलग ऑप्शन देखिए, एक्सिला, रेक्टम, माउथ या ग्रोइन। तो आंसर है बच्चों इसका ऑप्शन बी रेक्टम। जो भी डेड बॉडी होती है तो एक जो सबसे स्पेसिफिक तरीका होता है उसकी बॉडी टेम्परेचर को मेजर करने का, वो होता है रेक्टम के थ्रू। और इसके लिए यूज़ किया जाता है किस तरह का थर्मोमीटर, तो केमिकल थर्मोमीटर यूज़ किया जाता है इस पर्पस के लिए। जो आपसे period of mixed dentition is called, ये क्या होता है पीरियड ऑफ मिक्स्ड डेंटिशन, वो अभी देखेंगे। डिफरेंट ऑप्शन आपको दिए गए हैं। आंसर है बच्चों इसको option D six to eleven year. अब देखिए मिक्स्ड डेंटिशन क्या होता है, ये एक ऐसा पीरियड होता है किसी भी बच्चे की लाइफ में जब उसके माउथ में दोनों ही तरह के टीथ प्रेजेंट होते हैं। दोनों ही तरह के टीथ का मतलब क्या है, प्राइमरी यानी बेबी टीथ भी प्रेजेंट है एंड परमानेंट जो कि अडल्ट टीथ हैं वो भी उसके माउथ में धीरे धीरे आने लगते हैं, उनके रूट्स में, टीथ की जो रूट्स होती हैं उनमें आने लगते हैं। ये टिपिकली ये कब से कब तक होता है, तो छः साल से ग्यारह साल के बीच में ये पूरी ही प्रोसेस होती है। ये प्रोसेस जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है किसी भी पर्सन के डेंटल डेवलपमेंट के लिए, हम सभी के साथ होती है, हमारे बच्चों के साथ होती है। तो एक तरह से डेंटल डेवलपमेंट होती है इस पूरे ही पीरियड के दौरान जब कॉम्बिनेशन प्रेजेंट होती है baby tooth and adult tooth के किसी भी ह्यूमन बीइंग के अंदर।
सो, बच्चों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को Subscribe ज़रूर कर लें। इसी तरह से हमें अपना Support दिखाते रहें। Thanks for watching.